Hello everyone, today we will solve from question number 7 of exercise 6E class 8th ICSC4 और हम ICSC4 के सेलिना पब्लिसर राइटर जो है आरकी बंसर, सेलिना पब्लिसर के आरकी बंसर राइटर है उस बुक को solve कर रहे हैं इससे पहले तक जितनी भी exercise हैं उन सब के एक एक कोर्शन हम solve कर चुके हैं उन सभी वीडियो का लिंक आपको नीचे discussion box में मिल जाएगा अगा कोई वीडियो आपको देख नहीं है तो आप महाँ नीचे discussion box में लिंक को मिल जाएगा ना question 7 is तू सेट्स A and B are such that A intersection 5 A intersection क्या है empty set है यानि कि A और B set के elements कैसे होंगे जो एक दूसरे में बिलकुल different होंगे यानि कि कोई भी एक भी element दोनों में common नहीं होगा तो draw a Venn diagram to show the relationship between A and B say the region representing first A union B चलिए करते हैं हमें क्या दे रखा है दो set ऐसे हैं कि A intersection B is 5 empty set यानि कि A और B दोनों के elements बिलकुल different है तो हमें Venn diagram से पहले हमें ये represent करना है A union B तो A union B का मतलब क्या होगा अगर जहां बेन diagram बनाते हैं तो बताया था पहले तो एक rectangle बनाओ जो कि universal set को represent करता है ठीक है इसमें set A एक सरक्री से और set B बिलकुल अलग होगे क्योंकि दोनों का कोई भी common elements नहीं है intersection phi यह यह empty set है यह A set यह B set यह universal set ओके अब A union B में क्या होता है ऐसे elements को set it करेंगे जो या तो A में हो या B में हो बस हो गया answer तो यह इसमें ही तो कह रहा था क्या किसे दा region representing A union B तो A union B का answer ही है second part A union B complement अब complement set क्या होता है यसे A union B हम नहीं है निकल दिया अब इसका complement निकालना है तो universal sets मैंसे A union B के elements को हमें minus करना है remove करना है तो इस पूरे set मैंसे इन दोनों सरकेट के elements को हटा दो बाकी सबको cidate कर दो यानि कि A और B unseed होंगे बाकी सबको cidate कर देंगे यह तो था कॉंप्लिमेंट यूनिवर्सल set मैंसे जिसका compliment निकालना है उसके सभी elements को हमें क्या करना है remove यह set A है यह set B है यह universal set तो हमें इन दोनों के elements को remove करना है इसके अलाबा बाकी सारा portion shaded होगा इन दोनों सरकेट को छोड़ दोगे बाकी सारे के सारे portion को हम shaded कर देंगे तो दिस सो A union B completely meant ना थर्ड़ पार B minus A B minus A represent करना है लेकिन ध्यान रखना है set वोई है उपार जो A union B कैसा है empty set यानि की दोनों में कोई वी common element नहीं है जिसका मोलते है disjoint set यह दोनों आपस में कैसे है disjoint set तो यह भी बहुत simple सा है B minus A वैसे क्या होता है set B मैसे उन element को remove कर देंगे जो set A में हो यह set A है यह set B है न और वो universal है यह पूरा तो B minus A तो B मैसे उन sets को हटाएंगे जो A में हो असमें तो ऐसा कोई है नहीं तो B minus A क्या होगा पूरा B sets को sedate कर दीजिए यह सो करेगा B minus A A का कोई set नहीं आ रहा और A का कोई element नहीं आना चाहिए B मैसे A के remove कर दो अब यह दोनों कैसा disjoint से disjoint में B minus A equal to B होता है और A minus B equal to A के होता है simple सी बात ना लास्ट पार्ट पूर्थ पार्ट पूर्थ पार्ट को हमें select करना है B intersection A complement इसको सो करना है अब देखो यह कैसे होगा यह समझ लो पहले तो में set बना लाता हूँ यह आपका universal set यह set A यह set B पहले तो A intersection निकाल नहीं ठीक है ना A intersection क्या होता है बता है आप sorry मैं उल्टा बोलाऊं एक complement है ना A complement क्या तो universal set में से हम A के elements को remove करें यह set A है यह set B इसको मैं चलो आपको थोड़ा अलग पर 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 समिताता हूँ हमें क्या निकलना था इसमें B intersection A complement अब मैं कहूँ अब A complement हम set को निकालें यह A है यह universal यह set B तो A complement U मैं से A को हड़ा दो बस A set को हड़ा दो बाती सब आएगा B भी आएगा इसमें ठीक है तो यह तो हो गया क्या A complement अब B intersection क्या है B A है यह B intersection को सो करेगा intersection निकल दा है मुझे सौरी B set को सो करेगा है ना अब इन दौरमा common क्या है यह सर्की तो common है जो आ रहा है तो answer क्या हो जागा इसका cable set B के तो हम क्या कहरेंगे A B तो cable B को set it कर दो गे समझ मा गया सेम ऐसी figure बनेगी जो B है उसको set it कर दो तो B intersection A complement क्या हो गया यह बस समझ मा गयी दोबारा समझ बागा नहीं समझ मा आई मैंने क्या कर रहा पहला आपको A complement निकल के दिखा है A complement क्या होगा यूनिवर्सल set में से सारे elements ले लो कि अबल A को blank छोड़ दो क्यांकि A का element नहीं होना चाहिए यह पूरा set it है यह नहीं है B set यह है अब इन दोणों में common कांसा है यह सरके लिए दो common आ रहा जो जो दोणों में सेड़ेट पोर्षन है तो यह इसका answer हो गया या B intersection का मतलब होता है दोणों में जो common parts हो B intersection A component वो हुआ यह ना question number 8 question number 8 में हमें एक bend diagram दे रखा है first state the represent by shaded portion of the following bend diagram हमें बताना है इस bend diagram में जो shaded portion है उसको किस से represent करेंगे कि A minus B है A intersection B है जो भी है वो हमें बताना है तो हमें यहां दे रखा है ठीक है यह set A दे रखा है यह set B यह इसका first part है और universal set होता है यह पूरा यह इन दोनों circle के अलाबा पूरा का पूरा portion shaded है अच्छा अब यह बताओ यह दोनों circle क्या कहलाते हैं A union B हमने universal set में से A union B को remove कर दिया है तो यह क्या हो जाएगा A union B का compliment क्योंकि A union B remove है तो किसको represent करेगा A union B का compliment compliment of A union B clear now इसी का second part second part में हमें एक band diagram दे रखा है यह set A यह set B और केवल इतना हिस्सा यह A यह B और यह तो universal set होता है तो B में से हमने A element को remove कर रहे है और तो कुछ आ नहीं था यानि कि किसको represent कर रहा है B minus A B minus A यह तो होता है B में से A के elements को और यह तना जो बीच में दोनों common है वो A का elements है इसमें A में भी है B में भी वो हमने remove कर दिया यानि कि B set में से A के remove कर रहे है यानि कि क्या हुआ यह B minus A तो यह किसको represent करेगा B minus A को ओके ना थर्ड पार्ट थर्ड पार्ट करेंगे लेकिन थर्ड से पहले इसको बता दूँ इसको देखो एक तरीका इसका और यह represent करे B minus A तो समझ में आगे आपके अब जरा मैं इसना 12 से समझाता हूँ एक कॉम्प्लिमेंट क्या होगा देखो जैसे मैंने पहरा समझाए था अब 12 समझा लो यह set A है यह set B एक कॉम्प्लिमेंट क्या होगा अगर मैं इतने हिस्सको सेड़िट कर दूँ यूनिवर्सल सेट मैं से set A को यानि कि यह पूरा सर्फी A है न इसको मैंने रूमूप कर दिया तो यह A कॉम्प्लिमेंट को represent करेगा ठीक है अब जरा set B किसको represent करेगा यह A यह B यह set B को करेगा अब हमने इस फिगर में क्या लिया था के वल B set वाला ठीक है न तो इन दोन में जो common होगा वो क्या होगा A कॉम्प्लिमेंट इंटरसेक्शन B तो कितना सा common आ रहा है यह तो आ रहा है और यह फिगर हमने इसमें बना वी है यह और यह और यह तो B माइनस ए तो है है हाँ आप इसको यह विली सकते है A कॉम्प्लिमेंट इंटरसेक्शन B हमने देखा A कॉम्प्लिमेंट इह है और इन दोन में जो common हिस्षा है यह इसमें है इसमें भी है ठीक है ना यह मैंना अलळग कर दिया मेरे को यहां मनाना चाहिए था तो यह कॉमन हिसा इसमें भी है ओके इसको हम यह वीरी सकते हैं और इसका दूसरा नाम अब थर्ड पार्ड में हमें यह फिगर दे रखी है और सेडिट पोर्षन पहुंचा है अच्छा जारा इसमें अनसेडिट पोर्षन देखके बताओ अनसेडिट पोर्षन की वैलू बता सकते हैं क्या है यह ए मेंसे ब का पोर्षन गायव है न देख लिए आपे तग खिगा ठीक मैंसे कि एलिमेंट जो है सेट ए के एलिमेंट उसमें से ब के एलिमेंट नहीं है ठीक है तो इसको क्या बोलेंगे अनसेडिट क्या है ब मैंसे a के elements नहीं है यह unsidded portion इतने तो हैं और यह पूरा सर के लिए तो यह क्या हुआ b minus a जो unsidded है unsidded वाला है b minus a हमने b minus a के अलावा सबको sidded कर रहा है अगर हमे b minus a लिख लिया और हम अगर इसका universal sorry compliment सर निकाले तो universal मैंसे क्या करते हैं इसके अलावा सबको sidded करेंगे और यह वह हो रहा है कि इसके अलावा बाकी सबको sidded हो रहा है तो यह क्या हो जाएगा b minus a का compliment b minus a compliment को represent कर रहा है समझ मागया दुबार देख लो क्या है यह जो unsidded है इसको अगर unsid वाला portion है तो यह क्या होगा b मैं से a set पूर हड़ गया तो b minus a की इकोल है तो unsidded की बाद चल लगी है तो b minus a है अब जो unsidded होता क्या है universal set में स्कोर उसको compliment तो यह क्या था b minus a और यह isidded तो यानिकि b minus a का compliment है क्योंकि यह portion शेड़ उस एरिया में नहीं आ रहा वो उसको compliment तो यह हो गया b minus a का compliment ना नेस्ट नहीं है पार्ट ना कुर्शन नम्बर 9 9 में भी हमें bend diagram दे रखा है यह लिख रहा है in each of the given चलो दिखाता हूँ मैं आपको तो 9 है in each of the given diagram shaded the region which represents the set given underneath the diagram यह दिर्खा b minus a compliment यह तो उपर वाली आ गया हमने भी दिखाया था यह क्या था b minus a compliment ही था तो ऐसे हो जागा shaded यह पूरा पूरा तो b minus a दोए को पहले b minus a कौन सा होगा याला जो उपर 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 यह है चलिए करते हैं फर्स्ट पार्ट यहां भी करते हैं तो हमें फर्स्ट पार्ट में b minus a को shaded करना है b minus a compliment compliment of b minus a यह set a है यह set b है यह a set है यह universal set यह तो b minus a compliment हमें represent करना है हमने अभी उपर ही डिसकस करा तो b minus a को छोड़ दो पाकी सब को shaded कर दो b minus a मैं उपर समझ गया है उपर डिसकस करा तभी यह इस circle के भारवा एक के भारवा ठीक है ना इसको भी हम shaded करेंगे अब बहुत से बच्चे करते हैं बर्टीकल वो आपकी मर्जे कैसी करो यह कोज़ भूड नहीं है कि आपको ऐसी line करनी है आप सीधी सीधी कर दो या horizontal कर लो आड़ी तरी से उसको उफरक नहीं है तो यह b minus a कॉम्प्लिमेंट रिप्रेजेंट हो गया ना सेकिंड सेकिंड में हमें फिगर दे रखी है वेंट डियागरम दे रखा एक वो हमें a b यह set a है यह set b है अब हमें क्या करना a intersection b complement अब आपको साथ समझ मा आ गया हुआ नहीं आया तो समझो a intersection b देखो कौन सा होगा यह बीच वाला अब इसको complement इसको हटा दो इसके अलाबा इस दो और common आली portion के अलाबा सब को आप सेडियोट कर दो इसके अलाबा सब सेडियोट होगा वर जो common बाला है वो नहीं होगा यह unseडियोड रहेगा अतना portion बाकि सब सेडियोड तो यह जो छोटा सब portion है वो इसकी value है a intersection b लेकिन हमें क्या चाहिए A intersection B complement यानि कि इस shaded पूरे rectangle में से इसको un-saded होना है बाती सब shaded यह तो इसका shaded portion है वो इसको so कर रहा है A intersection B complement में यह सारे elements आईएंगो shaded portion में जो इसमें होंगे वो इसके parts नहीं होंगे न थर्ड पार्ट इन थर्ड लास्ट पार्ट है Q9 का थर्ड पार्ट में पहलत में आपका bend diagram draw करूँ Set P and Set Q यह P है यह Q यह universals है अब हमें P union की का complement तो आपको इस साही लिए तो समय में आ गया P union Q क्या होता है P और Q दोना सरक्ल को सीड़ करेंगे अब उसी को हमें universal सुरी universal को निकल जाता है मुझसी है compliment निकालना है न उसका तयानि कि universal में इसको minus करना है तो यह unceded हैंगे दोनों सरक्ल तो इन दोनों सरक्ल के अलावा भार जितना भी पोर्सन है वो सब sedate हो जाएगा यह दोनों के दोनों सरक्ल के अंदर कोई सेड़ेट पोर्सन नहीं आना चाहिए ओके आप लोग फ़रा सरक्ल सही सही सहाना तहाँ से बना रहा है ना थोड़ा सही सही सहाना clear तो यह पोर्सन जो है सेड़ेट पोर्सन वो किसको सो करेगा पी यूनियन क्यू कॉम्पली मैंट ओके नव सेकिन लास्ट कोष्षन कोष्षन नमबर 10 ज़िए करते हैं 10 को भी अब कोष्षन 10 में हमें यह बेंड डाइग्राम दे रखा है कोष्षन है फ्रॉम्दा डिविन डाइग्राम फाइन फर्स्ट ए यूनियन बी इसकी वेलू फाइंड करने है कि इस सेट में कौन-कौन से एलिमेंट आएग्रे अगर आप डारेक्ट लिख सकते अच्छी बात है नहीं लिख सकते लिखने ता आपको डारेक्ट निया तो आप रफफर शॉल कर लिए आपको step by step पहला अब A union B के elements नेका दो A circle यह रहा बी circle यह है तो A union B के elements क्या होंगे मैं आपको अलग paper पर समझाता हूं A के elements कौन से है A BCD इस circle में जो भी आ रहे है A B C D अब B के कौन से जो CD तो आह चुके कौन कौन से रहेगा E G तो E, G ये set represent करेगा अगर खाली A union B के element पूछे होते हैं A, B, C, D, E लेकिन इसमें से minus करना है C, minus हमना रहता चुका इस set में से C को minus करना है यानि कि अगर इस set में C के element जो भी आ रहे हैं उनको हटाएंगे C के element कौन से हैं वैसे C sets के है FB है, EB है, CB है, BB है तो कौन कौन सेटेंगे B, C, E B को हटाओ, C को हटाओ और E को हटाओ, क्या बचा A, D, G तो ये इसका answer हो गया ADG, क्या answer होगा इसका A, D, G इस set के elements होंगे ADG, ओके second part अगर आपको नहीं सहंज़माया हो ना बैचन हो सकता है आप comment box में comment करें मैं उस question को द्वारा से और किसी method से समझानी questions करूँगा ना second part second part में हमें find करना है B minus A intersection C तो ये भी साथ आपको समझा आगए अब हम A intersection C कर रहे है तो पहले आप A intersection C निकल दो, देखें A intersection C की value क्या हो, जो क्या होगी intersection A और C दोनों में common हो A circle देखो, ये C circle देखो, ये तो दो मिल गए common, जो देखो circle A में भी है, circle इसमें भी है BC, तो A intersection C की value हो गई B और C हमें find क्या करना है, B minus ये अब हमें set B में से अगर BC हैं तो इनको remove करेंगे और अगर नहीं है, तो सारे के सारे elements पूई आजाएंगे, तो अब देखते हैं set B, set B का ये रहा set B में 4 element है ये circle दा पूरा, और कौन से C, D, E, G C, D, E, G, एक element मिल गया C, तो set B के elements क्या आते पहले B के लिखनो, C, D, E, G इसमें से हमें ये minus करना है इसमें जाने के लिखे, इसमें बना लिखा, इसमें बना मत देना, set ये बनेगा, तो D, E, G, इसका आंसर हो गया, D, E, G, now last part, third part third part third part में फिर आगे ये क्या है, verify भी करना वो अलग से लखा, part नहीं लखा, fourth part हो चाहिए था, okay, third part में ये पूचा है कि V intersection C union A तो क्या समझ माता है V intersection C A set कौन सा है, A set से A, B, C, D, तो ये तो 100% चारों के चारों elements आएंगे क्योंकि universal set का मतलता है, जो elements A में हो, और साथ-साथ जो elements V intersection C में बन सबका A के तो पता चल गया हमें, A, B, C, D है तो ये तो सब आईनी आएंगे, है ना चलो, मैं इसको भी अलगसिस पता जिता हूँ set A के element हमें पता है क्योंकि उस सर्कित A है, बड़ा set ये तो है, A, B, C, D तो मैंने इसके elements दिखने हूँ sets A किसके एक वल है A, B, C, D, S में 4 cardigan number है, जिसकी value क्या है A, B, C, D अब हमें क्या निकालना है B intersection C निकालना है B intersection C क्यासे निकलेगा जो element B set और C में common हो तो कौन से ये को B circle ये रहा और C ये रहा, तो कौन से common आ रहे C, D, E, G C, D, E, G इसी तरह C set के C set कौन सा है, बढ़ाला येला circle इसमें क्यों कौन से आ रहे हैं B, C, E, F B, C, E, F अब इसके बाद तो आप अच्छे से खूब जानते हो इसमें कुछ प्रॉलम नहीं होगी circle में तो हो सकते देखने में intersection C, जिसमें को दोनों में common हो, एक तो C मिला ये E था साए और एक E मिला, और देखो जी तो आ रहा था येला common, C circle में भी है B में तो C, E, मैं इसलिए लिखा था अब मैंने आपको दोना तरीके से समझा कुल मिलाकर आपका question सही होना चाहिए तो ये आ गया C, E, ये तो यह है C, E मैं नहीं लग दिया ये क्या है B, intersection C अब इसका और और इसका union तो A, B, C, D तो आएंगे जाएंगे अब जो रह गए, C तो आचुका, E रह गया A, B, C, D, E ये इसका answer हो जाएगा A, B, C, D और E element रह गया था ये भी आगया इनिवर्सल का ये होता है या तो इस वाले sets में हो और या फिर इस set सारे के सारे elements होने चाहिए जो इसमें भी होने रिपीट नहीं होगा बस एक elements A की बार आएगा जैसे C, इस यहाँ लिए आ रहा था यहाँ भी तो इसका C नी लिए हम तो आल्रीड लिए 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 लिखी देता हूं सारे की value मिकाल ले है और सारे के अगर ये दोनों सेम आ जाती है तब तो वेरिफाइड हो जाएगा और सेम नहीं आती है तो वेरिफाइड नहीं होगा अब जब वेरिफाइड कराया है तो इसका मतला 100% यह इकल होगा तो 100% वेलू भी सेम आने चाहिए देखते हैं चलिए देखो वी इंटर्सेक्शन सी निकाला था मने भी निकाला था जब यह पार्ठ है तो B इंटर्सेक्शन सी निकाला होगा अब मैं द बार नहीं निकाला होगा यहां इसन्जहे चुका नो मैं अल्रेडी पहले सॉल्व कर चुका हूं यह समझाया है इसलिए मैं हिंसी ले लिया वी इंटर सेक्षन वी की वैलू है सी आप डारेक्ट भी कर सकते हो वी इंटर सेक्षन सी फिगर से देखके हमने था बी और सी में कॉमन यह है सी सी अब ए सरकल में से सी एको रहा दो सी आ रहा है भाली तो ए बी बच्चा अब यह ऐसे बताया था था मैंने सी को रहा दो ए बी टी तो इसकी वैलू क्या गी लेप्रेंस साइट की वैलू आ गई आप इप इस था लेचेश है अनप आरचेश देखें A-B A-B की value क्या होगी Union A-C चलो इसको मैं solve ही करता हूँ Circle A मैंसे B के elements अठाओ A, B, C, D और C, D देखो B में भी है तो क्या बचाएगा only A, B A, B ठीक है यह A-B लिखा मैंने Union A-C अब set A मैंसे मैं circle गोल गया था set A मैंसे set C के element set A में कौन से हैं A, B, C, D C में कौन से हैं B, C दोनों में common क्या बचाएगा only A, D क्या बचा A, D इनका universal निकालना है कैसे निकालेंगे A भी तो लिख लिख लिए हमने पहले set के A तो आचुका D रह गया तो D ले लिया अब देखो LHS की value भी from equation first यह from equation set first और second से LHS equal to RHS है तो यह verify हो गया LHS is equal RHS it means it is verified now last question of this exercise question number 11 and the question 11 यह universal set हमें दे रखा है यह set A यह set B और यह G और H और है यह circle में जो common है factor है ना जो common factor बोलों sorry common area है ना तो इसमें कौन कौन से B है यह और यह E लिखा हुआ है मैं आपको जूम करके दिखा दूँ यह B E लिखा है ठीक अब इसको देखकर हमें यह value बाजित करनी है question में आप लोगों के लिए पढ़ देता हूं ध्यान से सुन दीचिए using the given diagram express the following sets in term of set A, set B A, B के term में बता रहा है पहला दे रखा हमें A, D ऐसा set जिसमें element A, D है किसके एकको लाएगा A, D का है यह तो इसमें पूरे circuit A मैंसे common मारे हटा दी यानि कि A मैंसे B के subtract को B के element subtract कर रहे है तो इस set किसको represent करेगा A minus D को क्योंकि हमने देखा set A में A, B, D, E है और B में क्या है C, D, E है तो B के elements यह common थे B, E हटा दी है A मैंसे A मैंसे B के element को ठाले है तरहने कि A minus now second part A, D, C, F एक set दे रखा है जिसके elements है A, D, C, F अब यह जड़ा ध्यान से लिए देखो A, D जी रहे, C, F जी रहे इन दोनों की जो common elements थे B, E वो इसमें नहीं आ रहे तो यह किसको represent करेगा देखो A union B में क्या होगा पूरा circle होगा A, D, B, E, C, F होगा है ना A union B मैंसे यह आले minus हो रहे है और जो common होता है वो क्या होता है intersection यानि कि किसको represent कर रहा A union B मैंसे माइनस कर रहे है A intersection B को तो यह किसको represent करेगा A union B minus A intersection B को इसको भी bracket में लखनो ओके बास समझे मागई A union B सारे सारे elements आएंगे इन सारे मैंसे यह दोनों elements नहींगे इसमें वो यह दोनों में common होते है वो क्या होता है intersection A intersection B इसको हम remove कर रहे है तो माइनस मात रूमूब आला set तो यह क्या है A union B इसमें सी दोनों common जो set हैं माइनस हो रहे है यानि कि माइनस हो रहा है A intersection B तो इसकी value इसके equal है थर्ड पार्ट A, B, C पहले दिखने चलाओ यह तो आप बहुत आरम से उताब होगी A, B, C, F, G, H यह नहीं है बाकी कि सारे के सारे है तो क्या समझ में आता है क्या दमाग में आता है पूरे elements में से A intersection B के नहीं है तो यह क्या होता है Universal set में से इसको हडा रहे है इसको A intersection B को यानि कि A intersection B को compliment हो गया compliment हो तो universal set में से जिसको हडा दे हैं बाकी जो बचा तो यह हड गया देखो B, E नहीं है बाकी सब है और यह universal set है और कौन से set हडा रहे है जो common है यानि कि A intersection B तो यह किसको represent करेगा A intersection B complement A intersection B complement बात समझ में आगई ना फोर्थ पार अगर आपको bend diagram समझ में आगए तो समझ में आप set को हुश्यार होगे कुछ भी आप से पूछ लो तुरंद बता रो ADGH बताइए ADGH क्या होई ADGH AD कौन सा है कौन सा set गाए हो रहा है B, C, E, F नहीं आ रहे यह क्या है B और universal set के सारे आ रहे हैं और B के element नहीं आ रहे तो जिस sets के elements नहीं आ रहे होते हैं वो उतने ही complement के इकोल होता है यानि यह होगे B complement जैसे उपर आल में क्या होता A intersection B set के elements नहीं थे तो A intersection B का complement क्योंकि सारे elements है सारे elements से जो नहीं आ रहे सारे elements का set का रहे है उनिवर्सल सेट universal में जिसको माइनस करते हैं वो कहला थे complement जैसे हमने A intersection B को माइनस करता है तो A intersection B complement यहां हमने देखा B set के element नहीं है तो यह हो गया B complement ना लास्ट पार्ट फिप्थ पार्ट एज केवल GH दे रखा है अब यह तो बता दो भाई GH क्या है GH में क्या है A union B k elements नहीं है यूनिवर्सल सेट में से GH यह सारे के सारे तो नहीं है किसके नहीं है A union B के तो हमने बताया था पूरे सेट में से A union B के elements नहीं है कॉम्प्लिमंट में सुरी यूनिवर्सल में तो यह इसका क्या हो जाएगा कॉम्प्लिमेंट तो यह रिप्रिजन करेगा A union B कॉम्प्लिमेंट तो यह आज आपका chapter 6 complete हुआ एक दो दिन थोड़ा बिजी रहा इसकी exercise नहीं बन पाईती याले question बनना आपका 7th exercise हो जाती किसीने comment डाला था 7th chapter सुरू करो तो कल से आपका 7th chapter सुरू हो जाएगा अगर आज मौका लगा आप मैं late night तो मैं इसका introduction बना बनना आपको कल वीडियो मिल जाएगा इसका तो मुझे उम्मीद है आपको set बहुत अच्छे से समझ में आगया हो हो सकता है कुछ question में आपकी अभी भी problem हो तो आप बेजी जग किसी भी वीडियो में आप comment box में comment करें मैं उसको दूर करने की पुरिकोसिस करोगा अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करना न भूलें साथी साथ bell icon चैनल प्रेस करें जिससे आगे जो भी वीडियो अप्रोट होगी उसका notification आपको मिलेगा और वो वीडियो आपकी बिस नहीं होगी इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी share करें जिससे वो भी इसका फायदा उठा सके है और एक रोकेश्टी क्योंकि आप देख रहे हैं ता ICSC वोट के हैं मेरा ICSC मैत नम से अलग चैनल उसमें सिर्फ ICSC की वीडियो है जिसका link मैं आपको नीचे description box में देदूँगा हो सकते हैं तो उसे इगी subscribe करेंगे फिर मुलते हैं नाइस वीडियो में Thank you, have a nice day